नमस्कार, Lalita Bhardwaj kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ ये chote pyaj ki sabji। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, इसके लिए सबसे पहले ये मैंने छोटे साइज़ के प्याज लिए हैं और उसको अच्छे से छील के वॉश कर लिया मैंने। और इस तरह से इसे कट लगाना है, बहुत ज़्यादा कट नहीं लगाना, हमें थोड़ा थोड़ा कट लगाना है ताकि ग्रेवी इसके अंदर तक जा सके। तो ये देखिए, मैंने सभी प्याज को इस तरह से कट कर लिया है। तो चलिए अब देख लेते हैं इसके लिए मसाले क्या क्या चाहिए हमें। ये देखिए, मैंने दो तीन छोटे साइज़ के प्याज उसे मैंने बारीक ग्राइंड कर लिया है। तीन टमाटर हैं और इसी में मैंने दो हरी मिर्चें भी मैंने ग्राइंड कर ली है। और ये देखिए, ये लहसुन है दो तीन और छोटा सा टुकड़ा है, उसे भी मैंने बारीक पेस्ट बना लिया है। और उसके साथ सूखे मसालों में है नमक, हल्दी, मिर्च और ये आमचूर पाउडर है थोड़ा सा, हींग, कश्मीरी मिर्च, धनिया पाउडर, ज़ीरा और ये है कसूरी मेथी और थोड़ी सी कलौंजी। अगर आपको कलौंजी का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और यह है एक तेज पत्ता और दो स्लिट की हुई हरी मिर्च। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है और अब मैं इसमें सबसे पहले डालूंगी ये एक तेज पत्ता, हींग, ज़ीरा, प्याज। इसी के साथ साथ मैं इसमें डाल दूंगी ये लहसुन का पेस्ट। और अब हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, मैं इसमें कलौंजी डालना भूल गई थी, तो अब मैं इसके ऊपर से कलौंजी भी डाल देती हूँ साथ साथ और इसको अच्छे से हम भून लेते हैं। ये देखिए, प्याज भून चुके हैं और इसी के साथ साथ मैं इसमें डालूंगी ये टमाटर। टमाटर के साथ साथ डलेगा इसमें ये नमक, हल्दी, कश्मीरी मिर्च, मिर्च, धनिया पाउडर, आमचूर। और अब हम इसको अच्छे से भून लेंगे मसाले के साथ। इसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी ताकि मसाला अच्छे से भुन जाए।
तो इसको ढक के इसको बीच बीच में चलाते हुए पका लेंगे। ये देखिए मसाला हमारा तैयार है। और अब मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ा सा पानी और इसी के साथ साथ इसमें हम डाल देंगे ये प्याज। और अब हम इसको ढक के पकने देंगे। और इसके साथ साथ मैं डाल दूंगी इसमें ये दो हरी मिर्च। तो चलिए इसको ढक के पकने देते हैं। ये देखिए सब्जी बनके तैयार है। चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए हमारे pyaj ki sabji बनके तैयार है। आप इसे अपनी मनपसंद रोटी, पूड़ी और परांठे के साथ खा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और कमेंट में मुझे बताइए कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।